बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं ISRAR benefits for all peoples YouTube channel और फेसबुक पेज पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है immersion rod. Immersion rod, electric immersion rod और Crompton कंपनी का। आप देख सकते हैं ये दो रॉड मैंने रखा है और दोनों Crompton कंपनी का है। इसमें एक मॉडल का नंबर नाम है आई एच एल दो सौ इक्यावन और दूसरे का नाम है आई एच एल एक सौ बावन। तो ये दोनों में क्या फ़र्क है? दोनों Crompton कंपनी का है। एक है वाटरप्रूफ ये वाला और ये विदाउट वाटरप्रूफ है, और दोनों को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और इसकी कुछ आपको जो यूज़ करने का तरीका है वो बताने वाला हूँ, जिससे आपकी रॉड की लाइफ बढ़ जाए। और जब आप नया ख़रीदने जाते हैं तो ये भी बताऊंगा कि कौन सा रॉड कॉपर की है, कौन सा ब्रास की है और कौन सा स्टील की रॉड है, कैसे आप पहचानेंगे और कौन सा आप ख़रीदेंगे जिससे इसकी लाइफ अच्छी रहे। कंपनी का लेते हैं या बगैर दूसरी कंपनियों का, लोकल कंपनियों का लेते हैं या लोकल में अच्छी कंपनियों का भी कौन सा लेते हैं, सारी चीज़ अभी बताने वाला हूं। बने रहें मेरे साथ, देखते रहें इस वीडियो को। देखिए मैं इसका अभी अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। ये देखिए लिया रॉड मैंने और इसको खोला और ये इसमें से मैंने रॉड निकाला। ये देखिए ये रॉड ऐसे ये निकला और ये डब्बा है। इसमें एक चीज़ मैं और बता दूं आपको, ये दिखाने से पहले, ये देखिए इसकी जो कास्ट कॉस्टिंग है, ये देखिए मॉडल नंबर है और इसकी प्राइस है यहाँ पे, अभी दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए छः सौ पचहत्तर रुपया इसकी कंपनी के प्राइस है, लेकिन ये मार्केट में आपको साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ रुपये तक मिल जाएगा। ये वाटर प्रूफ वाला है और जो बिना वाटर प्रूफ का है उस वो उसकी जो प्रिंट रेट है, जो एमआरपी है, ये ये देख सकते हैं इस पे एमआरपी पाँच सौ पचानवे रुपया है, लेकिन ये भी पाँच सौ पौने पाँच सौ तक आपको मार्केट में मिल जाएगा। और अब देखिए इसको हम अनबॉक्सिंग ये कर दिया। अब इसकी पन्नी हम निकालते हैं। इसमें वाटर प्रूफ, क्या वाटर प्रूफ होता है? वाटर प्रूफ से मुराद ये देखिए, ये वाटर प्रूफ से मुराद अब आप ये देख सकते हैं, पैकिंग भी इसकी अच्छी की गई है। ये रॉड यहाँ से ऐसे ये निकाला, ये देखिए। अब ये रॉड देखिए कितना शाइनिंग है, फिनिशिंग है, अच्छी रॉड है और वाटर प्रूफ है। वाटर प्रूफ का मतलब ये अगर पानी में गलती से डूब भी जाए तो इसके अंदर पानी नहीं जाएगा और ये चीज़ शॉर्ट नहीं होगी जो इसके अंदर तार है। ये वाटर प्रूफ का मतलब होता है। लेकिन आपको इसकी लाइफ अच्छी रखने के लिए इसको आप यहीं तक, ये देखिए water level जो है हमेशा ये water level आप यहाँ तक रखेंगे। यहाँ देखिए ये लिखा है max water level, minimum water level, तो आपने ये बीच में रखना है, इससे ऊपर नहीं रखना है और इससे नीचे नहीं रखना है, ज़रूर इसके सेंटर में रखना है। और जब बाल्टी में आप एक इंची जगह खाली रहेगा बाल्टी, जैसा कि आप पानी देख सकते हैं इसमें एक इंची खाली है, और इसके अंदर जैसे ही हम इसको इंजर्ट करेंगे तो ये लेवल ऑटोमेटिक यहाँ तक आ जाएगा, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए हम पानी में इसको डाल रहा हूँ, एक मिनट, ये देखिए ये पानी में यहाँ डाला, चलिए आपको नहीं दिख रहा होगा, यहाँ से मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, एक मिनट, कैमरा को थोड़ा सा, ये देखिए इधर डाला और अपने आप लेवल इसका एकदम फिट आ गया। यहाँ देखिए ये लेवल है, ठीक है, तो ये लेवल एकदम फिट आ गया है और इसमें पानी एक इंची लगभग बाल्टी में खाली है। तो इतना पानी आप खाली रखेंगे और पानी में डालने के बाद इसको करंट ऑन करेंगे और पानी में से निकालने से पहले करंट को ऑफ करेंगे, फिर आप निकालेंगे बाहर। उससे आपकी रॉड काफ़ी लास्टिंग करेगी। और जब गर्म हो, काफ़ी गर्म हो, उसके बाद आप जब पानी से निकालना चाहते हैं तो डायरेक्ट बिना स्विच बंद किए हुए आप नहीं निकालेंगे। पहले स्विच बंद करेंगे और 10 सेकंड के लिए, 5 से 10 सेकंड के लिए आप वेट करेंगे, उसके बाद इसको बाहर ऐसे निकालेंगे। नहीं तो ये काफ़ी हीट होता है, जिसकी वजह से आप अगर डायरेक्ट तुरंत ही निकालते हैं तो काफ़ी इम्कान है कि ये रॉड आपकी जल्दी ख़राब हो सकती है। देखिए एक बहुत ही बढ़िया बात कि इसका जो हुक दिया गया है प्लास्टिक का दिया गया है, जिससे आपको शॉक नहीं लग सकता है, करंट का शॉक नहीं लग सकता है इसमें आप डालेंगे तो भी। लेकिन कई लोग सवाल करते हैं कि पानी में डालने के बाद हम क्या पानी में हाथ डाल सकते हैं? तो दोस्तों देखिए एहतियात बरतिए, पहली बात तो डालिए नहीं, और अगर आपका रॉड ख़राब नहीं है, रॉड सही है, तो आप पानी में हाथ भी डालेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, करंट नहीं आता इसमें। अगर करंट आ रहा है पानी में तो इसका मतलब है रॉड ख़राब हो चुकी है। और अगर इसको पूरा आप इसको इंजर्ट कर देते हैं और यहाँ तक डुबा देते हैं तो ज़रूर इसमें करंट आ सकता है।
अब इसकी वारंटी कार्ड के बारे में मैं बता देता हूँ। देखिए इस डब्बे में वारंटी कार्ड भी अंदर है। ये देखिए ये वारंटी कार्ड निकला। दोस्तों ये इसकी दो साल की वारंटी है Crompton कंपनी का, और ये डबल आईएसआई मार्का है। ये देखिए यहाँ पर लिखा है टू इयर्स वारंटी, और इस पे ये नंबर जो दिया है, ये जो कार्ड जिस रॉड का ये नंबर है उसी रॉड के साथ ये चलेगा। ये नंबर रॉड के ऊपर भी लिखा हुआ है और इस गारंटी कार्ड के ऊपर भी लिखा हुआ है। और ये होम सर्विस वारंटी इसका होता है कंपनियों का, Crompton कंपनी का भी ये होम सर्विस है। और आप इसको देखिए, ये जो यूज़ करने का तरीका बताया गया है, देखिए कैसे करना है। इसमें पानी कम नहीं रखना है और पानी ऊपर तक नहीं रखना है, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं। ये देखिए ये दिखाया गया है, इसको क्रॉस लगाया गया है कि ज़्यादा पानी नहीं चलेगा, कम पानी नहीं चलेगा, बिल्कुल लेवल पे चलेगा, जैसा कि मैंने आपको अभी दिखाया था। आप जब भी किसी शॉप से इसको परचेज़ करते हैं तो ये वारंटी कार्ड फिल करवा करके डेट डलवा लीजिए और उसका साइन करवा लीजिए या मोहर स्टैंप लगवा लीजिए, और फिर आप अपने घर पे इसे इसको दो साल तक संभाल के रखना है। दोस्तों लेकिन एक चीज़ बता दूं, अगर ये रॉड में आपकी गलती से रॉड अगर फट गई या ब्लैक काली पड़ गई तो ये वारंटी में नहीं आता है। और ये दो चीज़ें कब आएंगी, जब आप पानी यहाँ से, आपको जैसे मान लीजिए ज़रूरत है थोड़ा पानी गर्म करने के लिए और आपने सोचा कि मैं बस इस लेवल तक पानी रख के और इसको गर्म कर लूँ, तो ये बहुत बड़ी भूल है, आपकी गलती है। ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो ये रॉड इधर काली पर पड़ के शॉर्ट हो जाएगी और फट जाएगी, जो वारंटी में नहीं आता है और कोई कंपनी आपको वारंटी नहीं देगी। तो इसलिए चाहे आपको पानी कम ज़रूरत है या ज़्यादा ज़रूरत है, लेवल हमेशा यहाँ तक है, इसी लेवल पे रखेंगे आप, यहाँ नीचे तक कभी भी नहीं गर्म करेंगे या इसको ऊपर पानी नहीं लाएंगे। ऊपर लाएंगे तो शॉर्ट, ये तार शॉर्ट हो जाएगी। तार शॉर्ट हो गई तो चलो उसका तो इलाज है कि शॉर्ट हुई तार को आप इसको खोल करके और फिर तार को सही कर सकते हैं। लेकिन अगर रॉड आपने यहाँ तक रखी पानी और ये रॉड काली पड़ के ख़राब हो गई तो इसका कोई इलाज नहीं, रॉड आपकी पूरी ख़राब हो जाएगी। और ये दोस्तों ये कॉपर की रॉड है, देखिए कॉपर की रॉड है, इसका पहचान यही है जो मैंने बताया था कि पहचान बताऊंगा। ये देखिए जैसे आप इसको प्रेस कर रहे हैं तो ये नरम नरम है देखिए, और ये कॉपर की है। और थोड़ा सा यहाँ पर खुरचेंगे किसी ब्लेड से या किसी चीज़ से तो ये कॉपर की शक्ल में दिखाई देगा। और इसी की शक्ल में एक ब्रास का भी आता है, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ।
ये देखिए, दो रॉड और भी मैंने लिए हैं, जिसमें ये एक ब्रास का है और एक ये स्टील का है। अब कॉपर वाला जो मैंने दबाया था तो वो नरम था, ये देखिए ये हार्ड है बिल्कुल, ये हार्ड दबता नहीं है ये। और दूसरी बात, ये स्टील वाला भी ऐसे ही हार्ड है, ये ये नरम नहीं है। तो ये ही पहचान है इसका, जब आप हल्का हल्का दबाएंगे तो आपको पता लग जाएगा ये हार्ड है, तो ये स्टील है या ब्रास है। ब्रास मीन्स पीतल। अभी देखिए देखने में कॉपर जैसा, तांबे जैसा लग रहा है, लेकिन ये कॉपर नहीं है, ये ब्रास है, ये ऊपर से पॉलिश किया गया है इसमें। तो ये ये चीज़, ये ब्रास है, पीतल है यानी। और जो आपको ये दिखाया था Crompton कंपनी का, ये जो है, ये देखिए, ये ये सॉफ्ट है, ये देखिए जहाँ से भी दबा रहे हैं दब जा रहा है। तो ये कॉपर का यही पहचान है, जब सॉफ्ट होगा तो वो दबेगा और वो कॉपर होगा, कॉपर मीन्स तांबा। अब एक इसी तरह मैं एक दूसरी कंपनी का आपको दिखाता हूँ जिसका नाम है पावर पैक, वो भी आप देखिए। ये देखिए ये पावर पैक है और इसकी कोयल कितनी बड़ी है, देखिए ये भी साढ़े चार सौ रुपये के लगभग ये रॉड है। और ये ये आप देख सकते हैं इसकी लीड वगैरह कितनी हैवी है। तो इस, ये भी डबल I S I है। और इस तरह की अगर आप जो ब्रांडेड है Crompton वगैरह का आप नहीं लेते हैं, अगर ऐसी कंपनियों का रॉड लेते हैं जिसका नाम है पावर पैक, मैं इसका कवर दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए ये है कवर इसका। तो ये भी काफ़ी अच्छी रॉड है और ये ये भी कॉपर में रॉड है दोस्तों। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, ये भी कॉपर में रॉड है। और ये वो जो Crompton का है ब्रांडेड की वजह से उनका कॉस्ट ज़्यादा होता है, लेकिन ये जो रॉड हम आपको पावर पैक का दिखा रहे हैं उस Crompton से काफ़ी हद तक काफ़ी अच्छा रॉड है और इसकी कीमत भी उससे कम है। तो आप मार्केट में जब भी जा रहे हैं, मेरी सलाह है कि आप ना ब्रास का लें और ना ही स्टील का लें, आप कॉपर की रॉड लेने की कोशिश करें और ऐसे दबा करके देख लें। अगर दुकानदार से पूछ भी लें, अगर वो कहता है हाँ ये कॉपर है कॉपर है, तो आप उससे पूछें कि भाई कॉपर जिसको तांबा बोलते हैं वो है या पीतल है, तो फिर वो खुलकर बताएगा आपको कि ये पीतल है या कॉपर है। अक्सर दुकानदार बेचने के चक्कर में और वो समझते हैं कि आम ग्राहकों को कॉपर और ब्रास के बारे में पता नहीं है, तो वो आपको कॉपर की बोल करके ब्रास की रॉड दे देते हैं। तो दोस्तों ब्रास की रॉड से बहुत ही अच्छी लाइफ कॉपर की होती है, तो आप जब भी जाएं तो ये कॉपर की रॉड ख़रीदें। आपको एक चीज़ और मैं दिखा रहा हूँ कि देखिए जो Crompton का ये कोयल है, ये कोयल सिर्फ इसमें तीन ही, और इसकी देखिए कितना कम कोयल है, जबकि ये भी 1500 वाट है, ये भी 1500 वाट है। इसके सामने इसकी कोयल देखिए कितना हैवी लग रहा है और कितना बोल्ड लग रहा है। अगर दोनों को सामने रखा जाए और Crompton नाम की वजह से ये Crompton बिकता है, लेकिन अगर दोनों को सामने रखते हैं तो उससे काफ़ी बोल्ड ये पावर पैक का है और ये उससे सस्ता भी है, सौ रुपये का फ़र्क है कम से कम, और चीज़ भी उससे काफ़ी हद तक ये बढ़िया है। तो बस वो ब्रांड के नाम पर वो चलता है और ये बिना ब्रांड के चलता है। ये भी ब्रांड है लेकिन ये इतना फेमस नहीं है जितना कि ये फेमस है। दोस्तों, कुछ लोग पूछते हैं कि पानी में हाथ डाल सकते हैं कि नहीं। देखिए, मैंने पानी में डाला है और इसका प्लग भी लगाया हुआ है, लेकिन अभी ऑन नहीं किया हूँ। अभी ऑन करके और फिर पानी में हाथ डाल के आपको दिखा रहा हूँ। बिल्कुल शॉर्ट नहीं मारेगी, लेकिन एहतियातन आपने बच्चों को इसके नज़दीक नहीं आने देना है और ना ही खुद भी चालू हालत में पानी में हाथ डालना है, पर डाल सकते हैं। दूसरी बात एक और लोग पूछते हैं कि हम पानी इस रॉड से गर्म किया हुआ पानी को पी सकते हैं या नहीं पी सकते हैं। तो उसका जवाब है कि अगर आपका ये पानी जो जो गर्म कर रहे हैं, अगर पीने वाला पानी है तो आप ज़रूर पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन पानी खारा है या पीने के लायक नहीं है तो आप उसे नहीं पी सकते हैं। अब देखिए, मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए, बिस्मिल्लाह, ऑन कर दिया। अब देखिए यहाँ पर देखिए अभी थोड़ा सा बुझबुझा आएगा और उसके बाद मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। ये देखिए, पानी में मैंने हाथ डाला, कोई प्रॉब्लम नहीं है और बिजली ऑन है। ठीक है दोस्तों, अब आप देख सकते हैं, देखिए पानी गर्म होने का होना शुरू हो चुका है और देखिए बुझबुझा एक आ रहा है और पानी नीचे से वो वेपर की तरह बन के उठ रहा है और मैं हाथ इसमें देखिए डाल रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो करंट नहीं लगता है। और इस पानी को अगर पीने वाला पानी है और आपने गर्म किया है रॉड से तो इसे बिल्कुल पी सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। तो कुल मिलाकर दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। ये देखिए, मैंने बटन ऑफ कर दिया है और उसके बावजूद अब इसमें दो चार सेकंड तक इसमें पानी का बुझबुझा आ रहा है, तो वही दो चार सेकंड दस सेकंड हम रुक जाएंगे, वेट करेंगे और फिर इसको हम बाहर ऐसे रॉड निकालेंगे और फिर चेक कर लेंगे और फिर इसको अंदर डालने के बाद ही आप बटन यहाँ से ऑन कर सकते हैं। और अगर पानी गर्म हो जाए तो पहले बटन ऑफ करें और फिर इसको बाहर निकालें। बाहर निकालने के बाद में फिर रॉड को आप बाहर निकालें। ऐसी गलती बिल्कुल ना करें कि रॉड बाहर निकाल लिया और स्विच ऑन है तो आपकी ये रॉड ख़राब हो जाएगी पाँच से दस सेकंड के बीच में ही।